नमस्कार दोस्तों, मैं पप्पू सर आपके अपने YouTube channel P S T class में स्वागत है। दोस्तों, अभी का ब्रेकिंग न्यूज़ निकल के आ रही है Bihar Civil Court Pariksha 2022 परीक्षा डेट जारी, एडमिट कार्ड लीक एक्टिवेट। मोबाइल से कैसे आप एक मिनट में एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे, जो कि इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। इसलिए यह वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है सभी स्टूडेंट के लिए जो bihar civil court का फॉर्म भरे हैं और परीक्षा तिथि का इंतजार कर रहे हैं। और अभी अभी विभाग के तरफ से एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है एग्जाम के रिगार्डिंग और एडमिट कार्ड के रिगार्डिंग, तो इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो वीडियो पूरा देखिएगा बिना स्किप किए हुए। इससे पहले हमारे चैनल पर अपने चैनल को सब्सक्राइब कर ऑल नोटिफिकेशन ऑन करिएगा डेली बेसिस ऐसा ही वीडियो पाने के लिए। दोस्तों वीडियो में बने रहिए। सबसे पहले हम ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड करके हम आपको बता रहे हैं परीक्षा डेट कब से शुरू हो रही है और कब से एडमिट कार्ड डाउनलोड हो रही है। आपको पता है bihar civil court में तीन पद के लिए एग्जाम होगा। किसका एग्जाम फर्स्ट होगा, सेकेंड किसका होगा और थर्ड में किसका होगा, जो किस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताने वाले हैं। तो बिना स्किप के वीडियो को पूरा देखिएगा। चलिए बिना समय गवाए हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं एग्जाम कब से शुरू हो रही है। सो आप वीडियो में बने रहिए। चलिए आगे देख लीजिए दोस्तों, Bihar civil court admit card and exam date 2022। Bihar civil court admit card and exam date 2022। जैसे कि आपको पता है इस भर्ती में तीन अलग अलग पद है, इसके लिए परीक्षा भी अलग अलग होनी है। अब किस पद के लिए सबसे पहले एग्जाम होगा और किस पद के लिए बाद में इसकी एग्जाम ली जाएगी, इसका नवी विभाग अभी इसके लिए परीक्षा को लेकर विभाग के द्वारा तैयारी की जा रही है। हालांकि परीक्षा के विषय में अभी तक किसी भी प्रकार का ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया है। उसके बाद आगे देख लीजिए bihar civil court admit card, जिससे कि यह सुनिश्चित हो जाए कि एग्जाम यानी कि परीक्षा होनी है, लेकिन अनुमान लगाया जा रहा है Bihar Patna civil court exam फरवरी। देख लीजिए यहाँ पर मीडिया रिपोर्ट के अकॉर्डिंग और पदाधिकारी के अकॉर्डिंग देख लीजिए फरवरी 2023 में विभाग के द्वारा एग्जाम जो कि आपको कराया जाएगा फरवरी 2023 में। देख लीजिए, हालांकि अभी ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आई है, ऑफिशियल नोटिफिकेशन आना अभी बाकी है। तो देख लीजिए एक मीडिया रिपोर्ट के अकॉर्डिंग बता रहे हैं। आज यह तीसरा दिन है, तीसरा दिन हम वीडियो चढ़ा रहे हैं, जो इससे अब दो दिन पहले हम वीडियो बनाए थे, उसके बाद दो दिन देख लीजिए कलेक्ट किए हैं इन्फॉर्मेशन, उसके बाद हम आपको वीडियो प्रोवाइड कर रहे हैं। देख लीजिए patna civil court exam फरवरी 2023 में, जो कि एक्सपेक्टेड है अभी, क्योंकि ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आई है, अभी ऑफिशियल नोटिफिकेशन आनी बाकी है। चलिए आगे हम आपको बता रहे हैं, आगे देख लीजिए bihar civil court admit card and exam date 2022 हेतु महत्वपूर्ण जानकारी एक बार आप देख लीजिए। पोस्ट का नाम पहले आपको भी पता है, bihar civil court admit card and exam date 2022, जो कि कैटेगरी देख लीजिए एडमिट कार्ड और एग्जाम डेट हमको देखना है। अप्लाई डेट आपको 20 सितंबर 2022 से शुरू हुई थी। टोटल पोस्ट छिहत्तर सौ बिरानवे है और लास्ट डेट देख लीजिए 20 अक्टूबर 2022 तक फॉर्म ऑनलाइन चला था, जो कि एग्जाम आपका देख लीजिए एप्लीकेशन मोड ऑनलाइन था। उसके बाद एग्जाम एक्सपेक्टेड देख लीजिए, हम पहले ही बता दिए थे आपको, जो कि फरवरी 2023। और आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन चाहिए जो अभी हम आपको बताएं विभाग की तरफ से जारी किया गया है। देख लीजिए हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दिए और इस पर क्लिक करके आप डाउनलोड कर पाएंगे। चलिए आगे बता रहे हैं, आगे देख लीजिए। उसके बाद देख लीजिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी महत्वपूर्ण लिंक दे दिए हैं। देख लीजिए एडमिट कार्ड डाउनलोड आपको दे दिए हैं ऊपर में, देख लीजिए। उसके बाद अप्लाई जो फॉर्म किए वो भी आप डाउनलोड कर पाएंगे। उसके बाद एप्लीकेशन फॉर्म क्लिक कर पाएंगे। उसके बाद अभी जो नोटिफिकेशन आया जो आप यहाँ से डाउनलोड कर पाएंगे, देख लीजिए। उसके बाद ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको विजिट करना है तो इस पर क्लिक कर सकते हैं। देख लीजिए जो कि यह हम लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिए, यहाँ भी आप डायरेक्ट ऑफिशियल वेबसाइट पर जा सकते हैं और वहाँ पर जो आज का अभी का जो नोटिफिकेशन आया है एग्जाम के रिगार्डिंग और एडमिट कार्ड के रिगार्डिंग, जिसको आप डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं अच्छे से। देख लीजिए सारा चीज़ वीडियो हम आपको बता चुके हैं जो एक्सपेक्टेड है दोस्तों, जो कि मीडिया रिपोर्ट के अकॉर्डिंग हम आपको बता रहे हैं फरवरी 2023 में बिहार सिविल कोर्ट का एग्जाम होगा, इसलिए आप लोग को परेशान नहीं है। और कमेंट के माध्यम से बताइएगा कोई भी दिक्कत आती है तो आप लोग को तैयारी में लगे रहना है, इधर उधर आपको दिमाग नहीं दौड़ाना है। एग्जाम आपको समय पर ही लिया जाएगा, क्योंकि इसमें तीन पद है तो विभाग के द्वारा भी इस पर कौन पद पर पहले एग्जाम होगा उसी पर अभी डिस्कस चल रहा है, इसलिए परेशान नहीं होना है। जैसे ही कुछ अपडेट आता है तो फिर से हम आपको इसमें अपडेट कर देंगे। तो हमारे चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ऑल नोटिफिकेशन पर सेट कर लीजिए। जैसे ही कोई अपडेट आती है हम वीडियो आपको प्रोवाइड करेंगे तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही तक। यह वीडियो अगर आपके लिए हेल्पफुल है तो जितना भी सोशल मीडिया है उस पर दबा के शेयर कीजिए। बेस्ट ऑफ लक, आपका दिन शुभ हो, टेक केयर, बाय बाय। फिर मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत।